Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Sahosoft solutions पर।
तो जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने वैल्यू चेंजेज और स्टेटस चेंजेज के बारे में देखा कि किस क्या कंसेप्ट होता है और किस तरीके से हम यूज करते हैं, उसका प्रैक्टिकल करके भी देखा हमने अपने वीडियो tutorial में। और दोस्तों आज जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम देखेंगे कि Form Array क्या होता है, Form Array का क्या कंसेप्ट है, इसको कैसे यूज करते हैं, इसको यूज करने के लिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट होता है, कौन सा चीज हमें एंगुलर की लाइब्रेरी से इंपोर्ट करना होता है, इन सारे चीजों को हम डिटेल्स में इस वीडियो tutorial में देखेंगे। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो tutorial को स्टार्ट करूं, मैं आपसे
रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें।
दोस्तों Form Array क्या है, एक क्लास है जो क्या करता है कि हमारे फॉर्म कंट्रोल, फॉर्म ग्रुप और Form Array का जो एरे बनता है उसके वैल्यू और वैलिडिटी स्टेट को ट्रैक करता है। मीन्स कि दोस्तों ये form array aggregates the value of each child form control into an array. दोस्तों इसका जो पैकेज होता है npm package होता है angular slash form, और इसको इंपोर्ट करना होता है। जैसे दोस्तों जिस कंपोनेंट पर हमें यूज करना हो तो वहां पर हमें Form Array को इंपोर्ट करना होगा एंगुलर के फॉर्म लाइब्रेरी से, राइट। तो दोस्तों चलिए प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं और इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि इसको कैसे यूज करते हैं और इसका क्या इफेक्ट होता है हमारे ब्राउजर में और इसका क्या कंसेप्ट होता है, राइट। जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो इसका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ और देखते हैं इसका कंसेप्ट। दोस्तों यह है प्रोजेक्ट, यहाँ पर हम देखेंगे इसको रन कराकर। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों कि हम यहाँ पर फॉर्म लाइब्रेरी से क्या करेंगे कि Form Array को हम इंपोर्ट कर लेंगे, राइट। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, Form Array, इसको हमने इंपोर्ट किया तब हम इसको यूज कर सकते हैं आगे, राइट। और हम इस इवेंट पर जो ng on init है जो अपने आप एग्जीक्यूट करेगा, तो इस पर हम क्या करेंगे दोस्तों कि हम इसको एक एरे बनाते हैं जो कि कौन टाइप का होगा। हमने एरे लिया, उसके बाद हमने क्या किया कि न्यू Form Array हमने लिया यहाँ से। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें कंट्रोल लेंगे। यहाँ पर हमने कंट्रोल लिया, एक मिनट हम ऐसे कर लेते हैं, और इसको यहाँ पर हम क्या करेंगे, new form control में दोस्तों एक मिनट, ये फॉर्म कंट्रोल होगा और इसमें हम कोई भी नेम ले सकते हैं इस कंट्रोल में। जैसे मान लो दोस्तों हमने क्या किया कि यहाँ पर हमने अजीत ले लिया, उसके बाद हम इसने सेमीकोलन, उसके बाद हम यहाँ पर हम कॉमा ले लेंगे क्योंकि हमारे इंडेक्सिंग कर रहे हैं ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, न्यू फॉर्म कंट्रोल, और इसमें हमने अगले में ले लिया, जो भी हम ले सकते हैं, मोहन सोहन जो भी होगा आपका यहाँ पर ले सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको कंसोल डॉट, यहाँ पर हम सेमीकोलन लेने के बाद यहाँ पर हम कंसोल डॉट लॉग करा लेते हैं डेटा को देखने के लिए, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, एरे डॉट वैल्यू और सेमीकोलन, फिर एक और हम लेते हैं कंसोल डॉट लॉग और इसमें हम स्टेटस ले लेंगे, एरे डॉट स्टेटस, राइट। अब यहाँ पर हम इसको रन करा कर देखेंगे दोस्तों, ये तो पहले हमें ये क्या करेगा कि हमारे कंट्रोल के वैल्यू को जो हमने लिख रखा है उसको तुरंत प्रिंट कर देगा कंसोल में, और ये हमें स्टेटस बताएगा कि ये फॉर्म कंट्रोल जो है, जो एरे है, वैलिड है कि नहीं है, राइट। अभी तो वैलिड दिखाएगा, हम इसमें एक वैलिडेशन लगा के चेक करेंगे, पहले इतना रन करा के आपको दिखा देता हूँ मैं। इसको हम सेव करेंगे दोस्तों और फिर ब्राउजर पर चलेंगे। तो ये ब्राउजर है दोस्तों, रन कर चुका है। हम इसमें इंस्पेक्ट करके देख सकते हैं, ये हमारा वैल्यू आ गया होगा। यहाँ पर हम चलेंगे कंसोल में और यहाँ पर देख रहे हैं कि ये वैलिड बता रहा है स्टेटस, और एरे के अंदर दो वैल्यू है जो दिखा रहा है कि इंडेक्स 1 0 पर अजीत और 1 पर मोहन दिखा रहा है, लेंथ 2 है और इसका स्टेटस वैलिड बता रहा है, राइट। अगर यही बात हम अगर दोस्तों यहाँ पर कुछ भी चेंज करेंगे, यहाँ पर हम लिख दिए हमने कुछ और, राइट, हमने यहाँ पर राम लिख दिया। अब इसको जैसे ही सेव करेंगे हम यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही एक्टिवेट होगा डेटा यहाँ शो करेगा। देखिए फॉर्म एरे में राम और मोहन आ गया। यहाँ पर देख सकते हैं 0 पर क्या आ रहा है, 1 पर क्या आ रहा है और ये वैलिड बता रहा है, राइट। अब यहाँ पर हम एक वैलिडेशन लगाकर चेक कर सकते हैं कि इनवैलिड कैसे दिखता है। यहाँ पर जैसे ही हम क्या करेंगे, वैलिडेटर लगा लेंगे, वैलिडेटर्स डॉट मीन लेंथ, और इसमें दोस्तों हम 2 डाल दिया हमने, ठीक है। अब इसको हम रन कराएंगे। अभी फर्स्ट टाइम में क्या करेगा कि हमें मिनिमम 2 डाल रखा है, तो ये तो 3 हमने राम में 3 कैरेक्टर है तो वैलिड दिखाएगा, राइट। जैसे ही इसका हमने कैरेक्टर चेंज किया, राइट, यहाँ पर हमने केवल आर डाल दिया, राइट, तो सेव करेंगे तो हमें इनवैलिड बताना चाहिए यहाँ पर, राइट। आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर इनवैलिड बता दिया, मीन्स कि हमारे ये वैल्यू और स्टेटस दोनों को ये ट्रैक कर रहा है, राइट। तो ये हुआ दोस्तों हमारा कि कैसे इसको हम वैल्यू और स्टेटस को ट्रैक करते हैं। तो दोस्तों एक काम करते हैं, पहले हम इस कंट्रोल्स को पहले एम्प्टी कर लेते हैं। तो जैसे ही एम्प्टी करेंगे दोस्तों तो ये क्या करेगा कि एरे नल दिखाएगा, राइट। एरे तो शो करेगा बट उसके वैल्यू को नल दिखाएगा।
राइट। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम जाएंगे और यहाँ पर हमें नल नल शो करना चाहिए, नल और नल और वैलिड बता रहा है, राइट। मीन्स हमने कोई वैलिडेशन तो लगा रखा नहीं है, राइट। तो इसके लिए हम दोस्तों क्या करेंगे, जैसे इसमें हम पहले हमने बता रखा आपको कि सेट वैल्यू और पैच वैल्यू क्या होता है, उस तरीके से सेट वैल्यू और पैच वैल्यू भी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं इनके वैल्यू को सेट करने के लिए। तो दोस्तों मैं छोटी छोटी चीज़ें इसलिए आपको बता रहा हूँ, प्रैक्टिस करा रहा हूँ, ताकि जब आप फॉर्म पे काम करना स्टार्ट करेंगे तो इन सारी चीज़ों का रिक्वायरमेंट होगा आपको वहाँ पर और आप वहाँ पर ईजिली कर पाएंगे, राइट। तो चलिए इसमें हम वैल्यू सेट करते हैं। उसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पर हम एरे डॉट सेट वैल्यू और इसमें हम डाल देंगे एरे के अंदर। जैसे मानो दोस्तों हमने क्या किया, अजीत कॉमा एक और डाल दिया हमने मोहन, राइट। अब इसको हम सेमीकोलन लगाएंगे तो ये क्या करेगा कि दोस्तों की वैल्यू सेट कर देगा इन दोनों कंट्रोल में, राइट। आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्राउजर के अंदर आ जाएगा कंसोल में अजीत और मोहन आ गया, वैल्यू बता रहा है। बट दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो में हमने बता रखा है सेट वैल्यू और पैच वैल्यू जो बता रहे थे, तो उसमें बताया था कि हम सेट वैल्यू में सारे कंट्रोल में वैल्यू सेट करना होता है, उसी तरीके से यहाँ भी ये काम करता है। जैसे मान लो दोस्तों मैंने एक को हटा दिया तो ये हमें एरर शो करेगा, राइट। आप देख सकते हैं यहाँ पर कंसोल के अंदर ये एरर आएगा, देखिए एरर आ गया यहाँ पर। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बोल रहा है कि इंडेक्स 1 पर कोई वैल्यू नहीं है, मीन्स कि 0 पर तो हमने वैल्यू लगा रखा है, यहाँ पर 0 में अजीत डाल रखा है, लेकिन 1 पर कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि यहाँ पर 2 इंडेक्स का वैल्यू एरे है, राइट। तो इसी तरीके से अगर हम इसके लिए हमें क्या यूज करना होगा, जब हमारे पास इस तरह का सिनेरियो हो तो हमें यहाँ पर पैच वैल्यू यूज करना होगा, राइट। जैसा कि हमने पीछे भी बता रखा आपको, यहाँ पर जैसे ही पैच वैल्यू करेंगे तो ये इजीली रन कर जाएगा, एक पर नल दिखाएगा और एक में अजीत दिखा देगा, 0 पर अजीत और 1 पर नल दिखा देगा, राइट। आप यहाँ पर देख सकते हैं दो वैल्यू हुआ, यहाँ पर अजीत और नल दिखाने लगा, 0 पर अजीत और 1 पर नल दिखा दिया और ये वैलिड फॉर्म है, राइट। मीन्स कि आप दोस्तों एरे में भी सेट वैल्यू और पैच वैल्यू यूज कर सकते हैं, उस तरीके से इसमें रीसेट भी कर सकते हैं। चलिए एक रीसेट का भी एग्जांपल करके देख लेते हैं कि एरे के वैल्यू को हम रीसेट कैसे करते हैं, राइट। उसके लिए दोस्तों मान लो हम इसको भी कमेंट कर लेते हैं और यहाँ पर क्या करेंगे, रीसेट यूज करेंगे, एरे डॉट रीसेट, और इसमें हम क्या करेंगे, वैल्यू डाल लेंगे। मान लो पहले से ही हम इसको वैल्यू को रीसेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर मानो दोस्तों हमने कुछ भी डाल दिया, नेम, और यहाँ पर हमने सेकेंड वाले वैल्यू के लिए लास्ट नेम, कुछ भी आप डाल सकते हैं अपने मर्जी से, यहाँ पर रीसेट करना हो तो। और यहाँ पर जैसे ही हम इसको सेव करेंगे दोस्तों, ये वैल्यू अपने आप रीसेट करके दिखाएगा, अपने आप नेम और लास्ट नेम दिखने लगेगा, राइट, दोनों एरे में। यहाँ पर देखिए नेम और लास्ट नेम आ गया, राइट। मीन्स कि हम रीसेट भी यूज कर सकते हैं अपने इसके एरे, फॉर्म एरे के अंदर। दोस्तों I think आपको समझ में आ गया होगा कि हम कैसे यूज करते हैं।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों में शेयर करिए ताकि सबको देखने को मिले, जिससे कि हमारा मनोबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much.